की टैक्स व्यवस्था हमारे लिए बहुत ही घातक है, इसलिए इस टैक्स व्यवस्था को बदलना बहुत जरूरी है। पहली बात तो इस टैक्स सिस्टम में सरकार को 50% टैक्स मिलता है, 50% टैक्स मिलता ही नहीं है। अगर ये गुलामी की टैक्स व्यवस्था बदल दिया जाए तो सरकारी खजाना दो गुना हो जाएगा। अभी केवल 50% टैक्स मिलता है, उसके बाद 100% टैक्स मिलना शुरू हो जाएगा। दूसरी बात, ये जो गुलामी की टैक्स व्यवस्था ये हमारे जीडीपी में सबसे बड़ा स्पीड ब्रेकर है। ये बहुत ज्यादा ब्रेक करता है, व्यापार को फलने फूलने में बहुत ज्यादा रोक लगाता है। सरकार का जो नॉन प्रोडक्टिव खर्च है वो जस्ट डबल हो जाता है इस वर्तमान टैक्स सिस्टम के कारण। ये वर्तमान जो गुलामी का टैक्स सिस्टम है आर्बिट्रेरी है, इरेशनल है, अनकॉन्स्टिट्यूशनल है। वर्तमान टैक्स सिस्टम से व्यापारियों पे, मिडिल क्लास पे अननेसेसरी केवल मेंटल बर्डन नहीं होता, मेंटल टेंशन नहीं होता, बल्कि बहुत ज्यादा आर्थिक भार भी पड़ता है। वर्तमान tax system black black economy को प्रमोट करता है, मनी लॉन्ड्रिंग को प्रमोट करता है, घूसखोरी, कमीशनखोरी, जमाखोरी, मिलावटखोरी का मूल कारण भी वर्तमान टैक्स सिस्टम है। कालाबाजारी, नशा तस्करी, मानव तस्करी, हथियारों की जो तस्करी चल रही है उसका बहुत बड़ा कारण ये टैक्स सिस्टम है। भारत में जो जिहाद बढ़ रहा है, मजहबी उन्माद बढ़ रहा है, कट्टरवाद बढ़ रहा है, इसका भी बहुत बड़ा कारण वर्तमान टैक्स सिस्टम है। भारत के अंदर जो काला धन जनरेट हो रहा है, जिसके जरिए धर्मांतरण हो रहा है, घुसपैठियों को बसाया जा रहा है, उसका भी मूल कारण ये टैक्स सिस्टम है। इस वर्तमान टैक्स सिस्टम के कारण भारत का एक भी थाना भ्रष्टाचार मुक्त नहीं, एक भी तहसील भ्रष्टाचार मुक्त नहीं, एक भी जिला भ्रष्टाचार मुक्त नहीं है। और वर्तमान टैक्स सिस्टम के कारण अदालतों में न्याय बिकता है, ये कड़वी सच्चाई है। सबसे पहले मैं बताता हूं कि वर्तमान टैक्स सिस्टम से 50% ही टैक्स क्यों मिलता है। आज की डेट में 3 लाख रुपए साल में कमाने वाला टैक्स पेयर कहलाता है। यानी अगर वो 822 रुपए पर डे कमा रहा है, यानी महीने में 25,000 रुपए कमा रहा है, तो भी उसको टैक्स देना पड़ेगा। लेकिन वहीं दूसरी तरफ डेढ़ से दो हजार रुपए पर डे कमाने वाला, माला फूल बेचने वाला, वो टैक्स नहीं देता। पंचर बनाने वाला भी डेढ़ दो हजार रुपए कमा लेते हैं, वो टैक्स नहीं देते। चाय समोसा जलेबी बेचने की जो चाय समोसा जलेबी की जो दुकान चलाते हैं वो भी डेढ़ दो हजार रुपए कमा लेते हैं, वो भी टैक्स नहीं देते। गैराज का मैकेनिक पर डे डेढ़ दो हजार रुपए कमा लेता है, वो टैक्स नहीं देता। वहीं दूसरी तरफ नौकरी नौकरी करने वाला ड्राइवर, नौकरी करने वाला सिक्योरिटी गार्ड, नौकरी करने वाला अकाउंटेंट, नौकरी करने वाला फोर्थ क्लास इंप्लाई भी जो पच्चीस हजार रुपए कमाता है उसको टैक्स देना पड़ता है। प्लम्बर भी पर डे डेढ़ दो हजार रुपए कमा लेते हैं, वो टैक्स नहीं देते। वहीं तरफ सिक्योरिटी गार्ड जो आठ सौ बाईस रुपए पर डे कमाता है, यानी महीने के पच्चीस हजार रुपए कमाता है, वो टैक्स देता है।
फिटर डेढ़ दो हज़ार रुपये पर डे कमा लेते हैं, मोटर मैकेनिक पर डे दो डेढ़ दो हज़ार कमा लेते हैं, मुर्गी बेचने वाले, मछली बेचने वाले भी पर डे डेढ़ दो हज़ार रुपये कमा लेते हैं, वो टैक्स नहीं देते। भेड़ बकरी का व्यापार करने वाले भी पर डे डेढ़ दो हज़ार रुपये कमा लेते हैं, वो भी टैक्स नहीं देते। फल मंडी में फल बेचने वाले, ठेला लगाने वाले भी पर डे डेढ़ दो हज़ार रुपये कमा लेते हैं, वो टैक्स नहीं देते। ओला उबर चलाने वाला भी डेढ़ दो हज़ार रुपये कमा लेते हैं, टैक्स नहीं देते। ठेले पे कढ़ी चावल बेचने वाले, छोला भटूरा बेचने वाले पर डे डेढ़ दो हज़ार रुपये कमा लेते हैं, वो भी टैक्स नहीं देते। इसी तरीके से मजार के मौलवी, दरगाह के दरगाह के मौलवी, आपके पादरी, ये भी पर डे डेढ़ दो हज़ार रुपये कमा लेते हैं, वो भी टैक्स नहीं देते। रेलवे स्टेशन का वेंडर भी डेढ़ दो हज़ार रुपये पर डे कमा लेता है, रेलवे स्टेशन का कुली भी पर डे डेढ़ दो हज़ार रुपये कमा लेता है, वो टैक्स नहीं देता। गाय भैंस काटने वाला कसाई पर डे डेढ़ दो हज़ार रुपये कमा लेता है, वो भी टैक्स नहीं देता। इसी तरीके से नशा तस्करी करने वाले, मानव तस्करी करने वाले, शराब तस्करी वाले करने वाले, कबाड़ बीनने वाले, माओवादी, नक्सली, जिहादी, पत्थरबाज भी डेढ़ दो हज़ार रुपये कमा लेते हैं, टैक्स नहीं देते। तो सच्चाई तो ये है कि भारत में ऐसे करोड़ों लोग हैं पर डे डेढ़ दो हज़ार रुपए कमाते हैं, लेकिन टैक्स नहीं देते, और टैक्स नहीं देते उनका रिकॉर्ड पे नहीं आता, रिकॉर्ड पे नहीं आते, उल्टा वो गरीबी का सर्टिफिकेट बना के गरीब और बने रहते हैं और सारी सरकारी योजनाओं का लाभ लेते हैं। और तीन लाख रुपए साल का कमाने वाला, यानी पच्चीस हजार रुपए महीने कमाने वाला, यानी आठ सौ बाईस रुपए पर डे कमाने वाला बेचारा जो चपरासी है, जो होमगार्ड है, सिक्योरिटी गार्ड है, ड्राइवर है, जो भी नौकरी कर रहा है, वो टैक्स देता है। वहीं तरफ दो दो हज़ार रुपये, तीन तीन हज़ार रुपये, चार चार हज़ार रुपये पर डे कमाने वाले टैक्स नहीं देते। इसलिए मैं कह रहा हूं ये वर्तमान टैक्स सिस्टम महाघटिया है। सरकार इस, इस टैक्स सिस्टम के जरिए सरकार कभी हंड्रेड परसेंट टैक्स ले ही नहीं सकती है। अल्टीमेटली जो ऑर्गेनाइज तरीके से काम करेगा वही टैक्स देगा, और जो अनऑर्गेनाइज तरीके से काम करेगा वो टैक्स नहीं देगा। अब इस टैक्स सिस्टम का नतीजा है कि ज़्यादातर लोग अनऑर्गेनाइज काम करते हैं। टूर ट्रेवल का काम ऑर्गेनाइज तरीके से नहीं करना चाहते और रजिस्ट्रेशन नहीं कराना चाहते। रजिस्ट्रेशन नहीं कराना चाहते तो ना जीएसटी देते हैं, ना Income tax देते हैं, और अच्छा खासा कमाते रहते हैं। एक टूर ट्रेवल की आप कंपनी खोलिए तो आपको जीएसटी भी देना पड़ेगा पाँच परसेंट, और बाद में जो कमाई आएगी Income tax भी देना पड़ेगा। आप कंपनी नहीं खोलते, आप घर में दस गाड़ी रख लीजिए, जितने भाई हैं सब एक एक गाड़ी, एक एक गाड़ी चलाइए, माता पिता के नाम पे गाड़ी खरीद लीजिए, बेटे के नाम पे गाड़ी खरीद लीजिए, पत्नी के नाम पे गाड़ी खरीद लीजिए, सबके नाम एक एक गाड़ी खरीद लीजिए, आराम से चलाते रहिए। और सबसे बड़ा होगा क्या, जब आप ऑर्गेनाइज्ड वे में टूर ट्रेवल का काम करेंगे तो आपको जीएसटी देना, Income tax देना है, तो आप रेट कम नहीं कर पाएंगे। वहीं जो अनऑर्गेनाइज तरीके से चलाता है वो आपसे एक किलो, एक रुपये पर किलोमीटर सस्ता भी चलाएगा, तब भी उसको फायदा फायदा है। इसलिए मैं कह रहा हूं, दूसरी बात, नॉन प्रोडक्टिव खर्चा बढ़ता है इस आखिर income tax department non non productive department है, GST department non productive department है। ये जो Income tax डिपार्टमेंट है, जीएसटी है, वैट है, टीडीएस है, रोड टैक्स है, टोल टैक्स, ये करते क्या है? ये क्या मैन्युफैक्चरिंग कुछ करते हैं, कुछ हमारा प्रोडक्टिव काम करते हैं, क्या जीडीपी बढ़ाते हैं? नहीं, कुछ नहीं करते, केवल मुंशी वाला काम करते हैं, वसूली काम करने करते हैं।
मैं ऐसा टैक्स सिस्टम बता रहा हूं जिसमें इसकी जरूरत ही नहीं है। सरकार को ऑटोमेटिक पैसा आएगा, ये मुंशीगिरी वाले काम की जरूरत ही नहीं है, ना इनकम टैक्स डिपार्टमेंट की जरूरत है, ना जीएसटी की जरूरत है, ना वैट, ना टीडीएस, ना टोल टैक्स, ना रोड टैक्स। इसका मतलब ये हुआ घर बैठे बैठे सरकार को खजा ज़्यादा पैसा भी मिलेगा और ये जो डिपार्टमेंट चल रहे हैं नॉन प्रोडक्टिव, इनकी कोई जरूरत भी नहीं रहेगी। ये वर्तमान टैक्स सिस्टम आर्बिट्रेरी है, इरेशनल है, अनकॉन्स्टिट्यूशनल है। क्यों? क्योंकि फाइनेंस मिनिस्ट्री कहती है तीन लाख रुपए वाला, तीन लाख, तीन लाख रुपए साल में कमाने वाला अमीर है, उसको टैक्स देना पड़ेगा। और सोशल जस्टिस मिनिस्ट्री कहती है आठ लाख रुपए साल में कमाने वाला गरीब है, उसको रिजर्वेशन मिलेगा। भाई अगर आठ लाख कमाने वाला गरीब है उसको रिजर्वेशन मिलेगा तो तीन लाख रुपए वाले से आप टैक्स क्यों लेते हो? पहले तो डिफिनीशन एक कर लो कि जो आदमी अमीर है उसको रिजर्वेशन मिलेगा, जो आदमी गरीब है, जो आदमी अमीर है उसको रिजर्वेशन नहीं मिलेगा और जो गरीब है उसको मिलेगा। तो अगर आठ लाख रुपए पाने वाला गरीब है रिजर्वेशन मिलेगा तो आठ लाख रुपए पाने वाले पे टैक्स भी नहीं लगना चाहिए। और तीन लाख रुपए पाने वाला अगर अमीर है उससे टैक्स लिया जा रहा है तो तीन लाख रुपए पाने वाले को रिजर्वेशन भी नहीं मिलना चाहिए। ऐसे नहीं होना चाहिए कि वित्त मंत्रालय तीन लाख रुपए पाने वाले, साल में तीन लाख रुपए कमाने वाले को तो अमीर मान ले और सोशल जस्टिस मिनिस्ट्री और बाकी के डिपार्टमेंट आठ लाख रुपए पाने वाले को भी गरीब माने, उसको रिजर्वेशन दे। इसलिए मैं कह रहा हूं ये आर्बिट्रेरी है, इरेशनल है, अनकॉन्स्टिट्यूशनल है। एक सबसे बड़ी बात, नॉर्थ ईस्ट के ट्राइबल के ऊपर इनकम टैक्स ही नहीं लगता। आपके मिजोरम, नागालैंड, मणिपुर, मेघालय, त्रिपुरा, वहां पे जो ट्राइबल्स हैं, कहने को ट्राइबल हैं, पहली बात तो ट्राइबल रह नहीं गए, वो ऑलरेडी कन्वर्ट हो चुके हैं, क्रिश्चियन बन चुके हैं। तो कन्वर्ट होने के बाद किसी को ट्राइबल का मिलना भी नहीं चाहिए। जब कोई आदमी कन्वर्ट हो गया तो कन्वर्ट होने के बाद उसको ट्राइबल का सर्टिफिकेट नहीं मिलना चाहिए, लेकिन सरकार उसको ट्राइबल बना के बैठी हुई है। तो मेरा ये कहना है, जब कन्वर्ट हो चुके हैं तो इसके बावजूद उनको रिजर्वेशन क्यों दिया जा रहा है, उनको इनकम टैक्स में छूट दी जा रही है? आप जानते हैं नॉर्थ ईस्ट के राज्यों में जो अब तथाकथित ट्राइबल, तथाकथित इसलिए कह रहा हूं कि उन ट्राइबल उनको नहीं कहना चाहिए, वो ऑलरेडी कन्वर्ट हो चुके हैं, क्रिश्चियन बन चुके हैं। वो पेट्रोल पंप के मालिक हैं, इंजीनियरिंग कॉलेज के मालिक हैं, मेडिकल कॉलेज के मालिक हैं, उनकी फैक्ट्रियां चल रही हैं, उनके बड़े बड़े बिजनेस चल रहे हैं, गैस की एजेंसी है, गैस की गोदाम है, अरबपति हैं, करोड़पति हैं, इसके बावजूद उनको इनकम टैक्स नहीं लिया जाता। भारत के बाकी राज्यों से जो टैक्स लिया जाता है वही वही टैक्स नॉर्थ ईस्ट में भेजा जाता है। तो वो बैठे बैठे करोड़पतियों को भी टैक्स से छूट मिली हुई है और वहां उस उन राज्यों का जो खर्चा आ रहा है उसकी भरपाई कौन कर रहा है? ये तीन लाख रुपए कम, तीन लाख रुपए साल का कमाने वाला security guard, driver, clerk, accountant tax दे दे के नॉर्थ ईस्ट के करोड़पतियों के लिए जो वहां पे खर्च आता है उसकी भरपाई कर रहा है। तो अपने आप में आर्बिट्रेरी है, इरेशनल भी है।
किसान, आपने सुना होगा एक बार एक पूर्व वित्त मंत्री थे जो गमले में गोभी उगा के करोड़ों रुपए टैक्स की छूट ले लिए थे। ऐसे ही इटावा के बड़े प्रोफेसर साहब हैं, वो करोड़पति हैं, लेकिन हर साल ये दिखा देते हैं कि उन्होंने दो चार करोड़ रुपए के आलू बेच दिया है, तो वो आलू का कारोबार दिखा के सारा टैक्स में। तो हो क्या रहा है, नकली किसान करोड़पति हैं लेकिन नकली किसान बन के टैक्स, टैक्स देते नहीं, फायदा उठा लेते हैं। ऐसे बहुत सारे नकली एनजीओ जो देश विरोधी काम करते हैं, वो भी करोड़ करोड़ों रुपए उनके पास फंडिंग आ रही, वो भी टैक्स, उनको भी टैक्स से छूट मिली हुई है। नकली पाखंडी भारत में जो देश विरोधी काम कर रहे हैं, वो भी एनजीओ बना के करोड़ करोड़ों रुपए कमा रहे हैं, उनको भी टैक्स से छूट मिली हुई है। माओवादियों की जितनी फंडिंग आती है, नक्सलियों की जितनी फंडिंग आती है एफसीआरए के जरिए, अलगाववादियों की जितनी फंडिंग आती है, जिहादियों की जितनी फंडिंग है, मिशनरियों की जितनी फंडिंग है, घुसपैठियों की जितनी फंडिंग है, वो डायरेक्ट इनडायरेक्ट या तो ब्लैक मनी के जरिए होती है। ब्लैक मनी के जरिए हो गई तब तो हवाला के जरिए हो गई तो उसमें टैक्स देना नहीं है, और बैंक के जरिए भी होती है तो भी एनजीओ बना के उनको टैक्स से छूट मिली हुई है। इसलिए मैं कह रहा हूं ये वर्तमान Income tax व्यवस्था बिल्कुल गड़बड़ है। अगर भारत की आप समस्याएं देखें तो भारत की 50 परसेंट से ज्यादा समस्याओं का मूल कारण वर्तमान टैक्स सिस्टम है। तो करना क्या है, सरकार सारे टैक्स खत्म कर दे, सरकार Income tax खत्म कर दे, जीएसटी खत्म कर दे, टोल टैक्स खत्म कर दे, रोड टैक्स खत्म कर दे, इंश्योरेंस टैक्स खत्म कर दे, वैट खत्म कर दे, सारे टैक्स खत्म कर दे, कोई जरूरत नहीं। सरकार केवल बैंकिंग ट्रांजैक्शन टैक्स लगाए। बैंकिंग ट्रांजैक्शन टैक्स के लिए थोड़ा सा होमवर्क करना पड़ेगा। सबसे पहले तो क्या करना पड़ेगा, क्योंकि सारा काम ऑनलाइन होना है, बैंकिंग से होना है, तो सबसे पहले ये जो चीटिंग करते हैं, फ्रॉड करते हैं, फोर्जरी करते हैं, साइबर फ्रॉड करते हैं, इसको गंभीर अपराध घोषित करना पड़ेगा। एक कानून बनाना पड़ेगा कि चीटिंग, फ्रॉड, फोर्जरी करने वालों की 100 परसेंट संपत्ति जब्त होगी, उनकी सिटीजनशिप भी खत्म होगी, आजीवन कारावास, फांसी होगा। तो ऑनलाइन जो फ्रॉड वार्ड है अपने आप में बंद हो जाएंगे। दूसरा काम ये करना पड़ेगा, जिसके पास भी काला धन मिला, बेनामी संपत्ति मिली, आय से अधिक संपत्ति मिली, उसको 100 परसेंट जब्त कर लेंगे और उसकी आय नागरिकता भी खत्म करेंगे, उसको आजीवन कारावास फांसी देंगे, तो लोग इलीगल काम करना छोड़ देंगे। अब उसके बाद एक नोटिफिकेशन लाना है कि सौ रुपए से बड़े नोट बंद होंगे, सौ रुपए से बड़े नोट की जरूरत ही नहीं है। सौ रुपये जितनी बड़ी नोट होती उतना ज़्यादा काला धन, जितनी बड़ी नोट होती उतना ज़्यादा हवाला। तो जैसे सौ रुपये से बड़ी नोट बंद हो जाएगी तो पच्चीस परसेंट भ्रष्टाचार अपने आप बंद हो जाएगा। और सौ रुपये से बड़ी नोट की इसलिए ज़रूरत नहीं कि भारत में अस्सी परसेंट लोग पर डे सौ रुपये से कम खर्च करते हैं, जो बीस परसेंट सौ रुपये से ज़्यादा खर्च करते हैं उनके पास ATM, Paytm, Bhim, UPI, debit card, credit card है, तो उनको ज़रूरत ही नहीं है। याद रखिए फायदा क्या है, सारे टैक्स खत्म हो चुके हैं, मैं उसका समाधान बता रहा हूं। अब क्या करना है, आप केवल दो हजार रुपए जिस सामान की एमआरपी दो हजार रुपए तक है उसको तो आप कैश में खरीदने की छूट दे दीजिए, ठीक है। यानी परचून से जो सामान खरीदना है, जो डे टू डे सब्जी लेना है, बाकी कपड़े खरीदने हैं, जिस सामान की कीमत दो हजार से कम है वहां आप उतना आप कैश लेन देन अलाउ कर दीजिए।
लेकिन जो जिस सामान की एमआरपी 2000 से ज़्यादा है, अगर किसी के घर का बिजली बिल 2000 से ज़्यादा आ रहा है, पानी का बिल 2000 से ज़्यादा आ रहा है, ट्रेन का टिकट 2000 से महँगा है, जो भी काम 2000 से महँगा हो रहा है, उसके लिए आप ऑनलाइन ट्रांजैक्शन अनिवार्य कर दीजिए कि अब वो कैश में नहीं होगा। और हो इसलिए सकता है क्योंकि भारत में 225 करोड़ बैंक खाते खुल चुके हैं, 130 करोड़ आधार खुल चुके हैं, गरीब से गरीब आदमी का भी बैंक खाता खुल चुका है। भारत में जो प्राइमरी स्कूल में, सरकारी स्कूलों में गरीब बच्चे पढ़ते हैं, उनका भी अकाउंट खुल चुका है, उनका वजीफा उनके खाते में ही आता है, उनका आधार बना हुआ है। इवन जो मिड डे मील का पैसा भी बहुत सारे राज्यों में बच्चों के बच्चों के खाते में आता है। बहुत सारे राज्यों में जो बच्चों को यूनिफॉर्म मिलता है, जूता मोजा मिलता है, उसका भी पैसा सीधे सीधे बच्चों के बैंक खाते में आता है। तो गरीब से गरीब माँ बाप भी बैंक से जुड़ चुका है, गरीब से गरीब बच्चा भी बैंक से जुड़ चुका है। कोई ये नहीं कह सकता जी हमको बैंकिंग नहीं करना आता, हमको ऑनलाइन ट्रांजेक्शन करना नहीं आता, हमारे पास एटीएम नहीं है, ये तो चलेगा नहीं। भारत में 12 करोड़ लोगों को जो है ये जो किसान सम्मान निधि मिलती है वो गरीबों को मिलती है, और गरीब आदमी भी जाके बाकायदा बैंक जाता है, वहाँ से पैसा निकाल के लाता है, उसके पास भी रुपए कार्ड है। केवल इतना कर दिया जाए कि जितनी बार आप ट्रांजैक्शन करोगे आपको एक परसेंट एक्स्ट्रा देना पड़ेगा। कहने का मतलब अगर आप सौ रुपये का सामान खरीदोगे, पहली बात तो सौ रुपये में आप कैश में खरीद सकते हैं, ऑनलाइन करने की जरूरत ही नहीं है। लेकिन अगर आप करना भी चाहते हो तो आपको एक सौ एक रुपये देना पड़ेगा। आप एक हज़ार सामान खरीदोगे तो आपको एक हज़ार दस रुपये देना पड़ेगा। आप एक लाख का सामान खरीदोगे तो आपको एक लाख एक हज़ार देना पड़ेगा। लेकिन फ़ायदा क्या है, सारे टैक्स खत्म हो गए। तो बिजनेसमैन व्यापारियों को न अपने ऑफिस में अकाउंटेंट रखना पड़ेगा, न उनको सीए रखना पड़ेगा, न उनको एक अकाउंट डिपार्टमेंट रखना पड़ेगा, कोई जरूरत ही नहीं। मिडिल क्लास के लिए फ़ायदा क्या है, जो हर साल उनको टेंशन हो जाती है, एडवांस टैक्स भरो फिर फाइनल टैक्स भरो, जो बार बार उनको टेंशन होती है वो टैक्स खत्म हो जाएगी। व्यापारियों के लिए सबसे बड़ा फायदा कि ना Income tax का इंस्पेक्टर आपके ऑफिस में आएगा, ना आपका जीएसटी इंस्पेक्टर आएगा, ना वैट वैट का इंस्पेक्टर आएगा, कोई आएगा नहीं आपके ऑफिस में। तो व्यापारी भी टेंशन फ्री हैं। हंड्रेड परसेंट अपना फोकस कहाँ रखेंगे, बिजनेस व्यापार पे लगाएंगे। उनको इस, इस चिंता ही नहीं रहेगी कि हाँ हमको जो है बार बार ऑडिट करानी है और बार बार इंस्पेक्टर से कोई जांच करानी है। तो कहने का मतलब कि वर्तमान जो टैक्स व्यवस्था है इसको एबॉलिश करके एक नया बैंकिंग ट्रांजैक्शन टैक्स लागू किया जा सकता है। बहुत ही फायदेमंद होगा। सबसे बड़ा बड़ी बात तो ये होगी कि हमारा बिजनेस व्यापार बढ़ जाएगा और उससे भी जो बड़ा फायदा होगा, अल्टीमेटली जितने देश विरोधी काम होते हैं उनकी हवाला के जरिए फंडिंग होती है, उनकी काले धन से फंडिंग होती है। ये जो मैं बैंकिंग ट्रांजैक्शन टैक्स बता रहा हूँ इससे ब्लैक मनी कंप्लीट खत्म हो जाएगी, हवाला की फंडिंग रुक जाएगी। जब सौ रुपये से बड़ी नोट बंद हो जाएगी तो हवाला अपने आप बंद हो जाएगा। और जब काला धन हवाला बंद हो जाएगा, घूसखोरी, कमीशनखोरी, जमाखोरी बंद हो जाएगी, तो नतीजा ये होगा कि आपका घुसपैठ भी बंद हो जाएगी, धर्मांतरण भी बंद हो जाएगा, लैंड जिहाद भी बंद हो जाएगा, लव जिहाद के लिए जो फंडिंग आती है कैश हवाला के जरिए वो भी रुक जाएगी। सबसे बड़ी बात ये कि कट्टरवाद, जिहाद, मजहबी उन्माद भी रुकेगा, माओवाद, नक्सलवाद भी रुकेगा, जितनी देश विरोधी गतिविधियां ये भी रुकेंगी, भारत का व्यापार बढ़ेगा, लोगों के ऊपर टेंशन खत्म होगा, सरकार का खजाना जस्ट डबल हो जाएगा। मैंने पहले ही बता दिया, सरकार अभी 50 परसेंट लोगों से टैक्स ले पाती है, बाकी जो ज़्यादा कमाते हैं उनसे तो टैक्स ले ही नहीं पाती है।
और पूरा का पूरा जो सेक्टर है वो सब ऑर्गेनाइज हो जाएगा। अनऑर्गेनाइज सेक्टर में जितने काम हो रहे हैं सब बंद हो जाएंगे। हर व्यक्ति जो जितना खर्च करेगा उतना टैक्स देगा, जो ज़्यादा सेविंग करेगा वो टैक्स नहीं देगा, जो ज़्यादा खर्च करेगा वो टैक्स देगा। जो ज़्यादा सेविंग करेगा, बैंक में पैसा रखेगा तो भी सरकार का फायदा, और जो ज़्यादा सामान खरीदेगा, बार बार ऑनलाइन ट्रांजेक्शन करता रहेगा तो भी टैक्स देगा, तो भी सरकार को फायदा। तो सरकार की बल्ले बल्ले हो जाएगी, बीच में इंस्पेक्टर राज खत्म हो जाएगा, व्यापारियों का शोषण शोषण बंद हो जाएगा। इसलिए मैं आपसे आग्रह करता हूं, इस वीडियो को अधिक से अधिक शेयर करिएगा, अपने फेसबुक, ट्विटर, इंस्टाग्राम पर डालिएगा। इस कोशिश करिए ये वीडियो कम से कम एक मिलियन लोग ज़रूर देखें आपके माध्यम से। आप इस तरीके से इसको प्रसारित करिए, ये बहुत बड़ी क्रांति ला देगा, भारत को विश्वगुरु बनाने में बहुत बड़ी भूमिका निभाएगा। और हमने ये अगर ये वन नेशन वन टैक्स लागू कर दिया, बैंकिंग ट्रांजैक्शन टैक्स लागू कर दिया, तो मैं गारंटी के साथ कहता हूँ भारत में राम राज्य आ जाएगा।